आज हादी के 75 वर्ष पूर्ण होने पर एस वासियों को अनेक अनेक शुपकामनाई बहुत बहुत बधाई नसरब हिंदुस्तान का हर कोना लेकिन दुनिया के हर कोने में आज किसी न किसी रूप में भारतियों के द्वारा या भारत के प्रती अपार प्रेम रखने वालों के द्वारा पिश्व के हर कोने में कि हमारा तिरंगा आन बान शान के साथ लहरा रहा है मैं बिश्व भर में भाले हुए भारत प्रेमियों को भारतियों को आज हादी के इस अमरित महोसव की पहुत पहुत बधाई देता हूँ आज का ये दिवस एक्तिहासिक दिवस है एक पुन्य पढ़ाव एक नई राः एक नए संकल्प और नए सामर्ते के साथ कडम बढ़ाने का ये शुब आउसर है आजादी के जंग में कुनावी का पूरा कालखन संगर्ष में बिता है हिंदुस्तान का कोई कोना ऐसा नहीं था कोई काल ऐसा नहीं था जब देश वासियों ने सैंकडो सालों तक गुलामी के खिलाब जंग न किया हो जीवन न खपाया हो यातनाए न जेली हो आहुती न दी हो आज हम सब देश वासियों के लिए ऐसे हर महापुरुष को हर त्यागी को हर बलिदागी को नमन करने का आउसर है उनका रण सिकार करने का आउसर है और उनका स्मरन करते हुए उनके सपनों को जल्द से जल्द पूरा करने का संकल पलेने का भी आउसर है हम सभी देश वासि चतग्य है उज्य बापु के नेतासी सुभास चन्र बोश के पाबा साबाम्बेड करके पीर सावर करके जिनोंने करतब्य पत पर जीवन को खपा दिया करतब्य पत ही उनका जीवन पत रहा यह देश कतग्य है मंगल पांडे तात्या टोपे भगत सी सुखदेव राजगुरु चन्र से घर अजार अस्पागु लाखान राम प्रसाद बिस्बल अंगिनत ऐसे हमारे क्रांती वीरों ने अंग्रेजों की हुकुमत की नीव हिला दी दो यह रास्त करतग्य है उन विरांगनाओं के लिए रानी लक्ष्मि भाई हो चलकारी भाई तुर्गा भावी रानी गाईदिन लिओ रानी चन्रमा फेगम हजरत महाल तेलू निच्यार भारत की नारी शक्ति क्या होती भारत की नारी शक्ति का संकल्प क्या होता है खारत की नारी क्या अगवर बलिदान की क्या पराकास्टा कर सकती है वैसी अंगिनत फिरांगिनाओं का स्मरन करते हुए और हिंदुस्तानी गर्व से भर जाता है आजाजी का जंग भी लड़ने वाले और आजाजी के बाद देश बनाने वाले भी गॉक्टर राजेंदे प्रशाद जी हो नहरू जी हो सर्दार गल्लब भाई पटेल शामा प्रशाद मुखर जी लालबार्दु सास्त्री तिंदाल पाजिहाई जाई प्रकाद नारायन रामन और लोहिया आचार्य मिनोबा भावे नाना जी देश्पो फुर्पुमिन्यम भारती अंगिनत ऐसे महपुरुशों को आज नमन करने का आउसर है जमाजादी के जंग की चर्चा करते हैं तो हम उन जंग्यों में जीने वाले हमारे आदिवासी समाज का भी गव्रव करना हम नहीं भूल सकते भग्मान बिर्शा मुंडा जिद्धो कानो अलूरी सिताराम राजो गोविन गुरू अंगिनत नाम है किनों ने आज़ादी के आंदोलन की आवाज बन करके तूर सुदूर जंगलों में बीच मेरे आदिवासी भाई बेहनों में माताओं में युवकों में मात्र भूमे के लिए जीने मरने की प्रेना जगाई ये देश का सवभाग्य रहा है कि आज़ादी के जंग के कई रूप रहे है और उसमें एक रूप वो भी था जिसमें नारायन गुरू हो स्वामी विवेकानन्द हो महर्च और विंदो हो गुर्देव रमिन राट्टा गोर हो ऐसे अनेक महापुरूष हिंदुस्तान के हर कौने में हर कान में भारत की चेतना को जगाते रहे भारत को चेतनवंद बनाते रहे अमरुत महोत्सव के दोरान देश में पुरे एक साल से हम देख रहे 2021 में दांडी यात्रा से प्राड़म हुआ स्मुर्थी दिवस को समवरते हुए हिंदुस्तान के हर जिले में हर कौने में तेश वास्यों ने आज़ाजी के अमरुत महोत्सव के लक्षावदी कारकम किये है साइदी तिहास मैं इतना विशाल, व्यापक, लंबा एक ही मकसद का उत्सव मनाया गया हो वो शाहिदे पहली घटना हुई होगी और हिंदुस्तान के हर कौने में उन सभी महापुरुषों को याद करने का प्रयास किया गया इनको किसे ने किसी काना बस इतिहास में जगह नहीं मिली या उनको भुला दिया गया था आद देश ने खोज खोज करके हर कौने में ऐसे वीरों को महापुरुषों को त्याजियों को बलिदानियों को सत्याग्रियों को याद किया नमन किया अमृत महोस्व को दर्मियान इन सभी महापुरुषों को नमन करने करा उसर रहा कल चौद आगस को भारत ने विभाजन, विभीशिकाया, स्मृति दिवस्भी पड़े भारी मन से रुदे के गहरे गावों को याद करते हुए उन कोटी कोटी जनों ने पहाद को सहन किया था करंगे की शान के लिए सहन किया था मात्र भूमी की मिट्टी से महबत के करण सहन किया था और धैर ये नहीं खोया था भारत की प्रति प्रेम ने नई जिन्दगी की शुरुआत करने का उनकोन का संकल्प नमन करने योग्य है प्रेरे ना पानी योग्य है आज जब हम आज आज़ादी कामरत महोत्व बना रहे हैं तो पिछले 75 साल में तेश के लिए जीने मरने वाले तेश की सुरुख्षा करने वाले तेश के संकल्पों को पुरा करने वाले तैसेना के जबान हो पुलीस के कर्मी हो शासन में बैटे हुए बुरक्रेश हो जन प्रतिनीती हो तानी अस्वरायत की संस्ताओं के शासक प्रसासक रहे हो राज्यों के संसक प्रसासक रहे हो केंद्र के संसक प्रसासक रहे हो 75 साल में इन सब के योगजान को भी आज मरन करने का आउसर है और देश के कोटी-कोटी नागिलिकों को भी जिन्होंने 75 साल अनेक प्रकार की कढ़िनाईयों के बीच भी देश को आगे बढ़ाने के लिए अपने से जो हो सका वो करने का प्रयास किया है मेरे प्यारे देश वाचियों 45 साल के हमारी यात्रा अनेक उतार चड़ाव से भरी हुई है सुख दुख की छाया मंडराती रही है और इसके बीच भी हमारे देश वाचियों ने उपलब्दिया की है पुर्शार्थ किया है ठार नहीं मानी है संकल्पों को ओजल नहीं होने दिया है और इसलिए और ये भी सच्चाई है कि सेंकडों सालों के गुलामी के कालखंड ने भारत के मन को भारत के मानवी के भावनाओं को गहरे गाव किये थे गहरी चोटे पहुँचाई थे लेकिन उसके भीतर एक जिद्ध भी थी एक जिजी विशा भी थी एक जिजून भी था एक जोम भी था और उसके कालए अभावों के बीच में भी उभास के बीच में भी और जब आज आज़ादी का जंग अंतिम चरण में था तो देश को दराने के लिए निराज करने के लिए हतास करने के लिए सारे उपाई किये गए अगर आज़ादी आई अंग्रेश चले जाएंगे तो देश तूट जाएगा बिखर जाएंगे लोग अंदर अंदर लड़कर के मर जाएंगे कुछ नहीं बचेगा अंधकार यूग में भारत चला जाएगा नजाने क्या क्या आशंकाई व्यक्त की गई थी तेकि इनको पता नहीं था ये हिंदुस्तान की मिट्टी है इस मिट्टी में वो सामर्थ है जो शांसकों से भी परे सामर्थ का एक अंतर प्रभार लेकर के जीता रहा है सद्यों तक जीता रहा है और उसी का परणाम है हमने क्या कुछ नहीं जेला कभी अन्न का संकट जेला कभी युद्व के शिकार हो गए आतंगवाद ने डगर डगर चुनोतियां पैदा की निर्दोष नागरिकों को मौत के घाट उतार दिया गया छद्म युद्व चलते रहे प्राकृतिक आपदाएं आती रही सभलता विपलता आशा निराशा न जाने कितने पड़ाव आए है लेकिन इन पड़ाव के बीज भी भारत आगे पड़ता रहा भारत की बिविदता जो औरों को भारत के लिए बोज लगती थी वो भारत की बिविदता ही भारत की अनमोल शक्ती है शक्ती का एक अतुट प्रवा है और दुनिया को पता नहीं था कि भारत के पास एक इनहरेंट सामर्त है एक संस्कार सरीता है एक मन मस्तीश का पिचारों का बंदन है और वो है खारत लोगतंत्र की जननी है मदर अब डेमोक्रेशी है और जिनके जहन में लोगतंत्र होता है वे जब संक्यार पगर के चल पड़ते हैं वो सामर्त है दुनिया की बड़ी बली सल्तनातों के लिए भी संकट का काउन लेकर के आती है ये मदर अब डेमोक्रेशी ये लोगतंत्र की जननी हमारे भारत में सिद्द कर दिया कि हमारे पास एक अनमोल सामर्त है मेरे प्यारे देश वाच्छियों पचतर साल की आत्रा में आसाएं अपेक्षाएं उतार चड़ाओ सब किछ के बीच पर खरे के प्रयात्यम जहां तक पहुंच पाए थे पहुंचे थे और दोहजार चौदा में तेश वाच्छियों ने मुझे दाई तो दिया आज हदी के बाद जन्मा हुआ मैं पहला व्यक्ति था इसको लाग के लिए से देश वाच्छियों का गवरवगान करने का आउसर मिला था लेकिन मेरे दिल में जो भी आप लोगों से सीखा हूँ जीतना आप लोगों को जान पाया हूँ मेरे देश वाच्छियों आपके सुख दुख को समझ पाया हूँ देश की आँसा आपे छाओ कि भीतर वो कौन सी आतमा बस्ती है उसको जीतना मैं समझ पाया हूँ उसको लेकर के मैंने अपना पूरा कालखन देश के उन लोगों को एमपावर करने में खपाया मेरे तलीत हो, छोशीत हो, विडीत हो, पंचीत हो, आदिवासी हो मैला हो, युवा हो, किसान हो, तिम्यांग हो भूरब हो, पच्चिम हो, उत्तर हो, दक्चिन हो, समिधर का तट हो, हिमाले की कंद्राए हो हर कोने में, महत्मा गांदी का जो सपना था, आखरी इंसान की चिंता करने का महत्मा गांदी जी जो कहां चाती, अंतिम छोर पर बैटे हुए व्यक्ति को समर्त बनाने की मैंने अपने आप को, उसके लिए समर्पित किया, और उन आठ साल का नतीज़ा, आज हाजी के इतने दसकों का अनुभाव, आज पतरतर साल के पाज जब अमर्त काल की और कदम रख रहे हैं, अमर्त काल की ये पहली प्रभाद है तब, मैं एक ऐसे समर्थ को देख रहा हूँ और जिससे मैं गर्व से धर जाता हूँ, देश वाचियों, मैं आज देश का सबसे बड़ा सा उभागे देख रहा हूँ, कि भारत का जन्मन, आकांशी जन्मन है एस्प्रेस्टल सुसाइटी, किसी भी देश की बहुत बड़ी अमानत होती है और हमें गर्व है, कि आज हिंदुस्तान के हर कौने में, हर समाज के हर वर्ग में, हर तबके में, आकांशाएं उफान पर है देश का हर नागरी, कीजे बदलना चाहता है, बदलते देखना चाहता है लेकिन इंतजार करने को तयार नहीं है, अपनी आँखों के सामने देखना चाहता है कर्तबे से जूड़ करके करना चाहता है, वो गती चाहता है, वो प्रगती चाहता है 35 साल में संजोए हुए सारे सपने अपने ही आँखों के सामने पूरा करने के लिए वो लालाईत है उत्साहित है उतावला भी है कुछ लोगों को इसके कांसंकट हो सकता है क्योंकि जब एस्प्रेशनल सुसायकी होती है तब सरकारों को भी तलवार की धार पे चलना पड़ता है सरकारों को भी समय के साथ दोड़ना पड़ता है और मुझे विश्वास है कैंद्र सरकार हो, राज्य सरकार हो, अस्थानिय स्वराज के संस्ताय हो किसी भी प्रकार की शासन व्यवत्ता क्यों न हो हर किसी को इन एस्प्रिस्टल सोसाइटी को एड्रेस करना पड़ेगा उनकी आकांग छाओं के लिए हम ज़्यादा इंतजार नहीं कर सकते हैं हमारे इस एस्प्रिस्टल सोसाइटी ते लम्मे अर्से तक इंतजार किया है लेकिन अब वो अपनी आने वाली पिली को इंतजार में जीने के लिए मजबूर करने को तैयार नहीं है और इसलिए कि अमरित काल का पहली प्रभात हमें इस एस्प्रिस्टल सोसाइटी की आकांग छाओं को पुरा करने के लिए मेरे प्यारे देश वाढ़ियों हमने पिछले दिनों देखा है एक दोर ताकत का हमने अरूभाव किया है और वो है भारत में एक सामुझ चेतना का पुनरजागरन हुआ एक सामोई चेतना का पुनर जागरान आजहादी के इतने संगर्ष मैंसे जे अम्रत था वो अब संजवया जा रहा है संकलित हो रहा है संकल्प में परिवर्तित हो रहा है पुर्षार्थ की प्राकास सा जुड रही है और सिध्धी का मारण नजर आ रहा है ये चेतना मैं समझता हूँ कि चेतना का जागरान ये पुनर जागरान ये हमारी सबसे बड़ी अमानत है और ये पुनर जागरान देखिए तस अगस तक लोगों को पता तक नहीं होगा शायद कि देश के भीतर कौन सी ताकत है लेकिन पिछले तीन दिन से इस प्रकार से तरिंगे जंडे को लेकर के तरिंगा की यात्रा लेकर के दस चल पड़ा है बड़े बड़े सोशल साइंस के एकपार्ट्स ये भी शायद कल पना नहीं कर सकता है कि मेरे भीतर के अंदर कितने मेरे देश के भीतर कितना बड़ा सामर्द है एक तिरंगे जंडे ने दिखा दिया ये पुनर चेतना पुनर जागरन का पल है ये लोग समझ नहीं पाए है जब बेश चंता कर्भू के लिए हिंदुस्तान का हर कोना निकल परता है तब उस चेतना की अनुभूती है जब देश ताली ठाली बजा करके करोना वारियर के साथ कंदे से कंदा मिला करके क्षड़ा हो जाता है तब चेतना की अनुभूती होती है जब दिया जला करके कोरोना वारियर की शुब काम बना देने के लिए देश निकल पड़ता है तब उस ये तना के अनुभूती होती है दुनिया कोरोना के कालखन में वैक्सिन लेना या न लेना वैक्सिन काम काहग नहीं है उस उल्जन में जी रहा था उस समय मेरे देश के गाओं गरीबी दो सो करोड डोज दुनिया को चौका देने वाला काम करके दुखा देते हैं यही चेतना है यही सामर्थ है इस सामर्थ ने आज देश को एक नई ताकत दी है मेरे पहरे भाईयों भेनो 301 महत्वपून सामर्थ है मैं देख रहा हूँ जैसे एस्प्रिसनल सोसाइटी जैसे पुनर जांगर वैसे ही आजाजी के इतने दसकों के बार पूरे विश्व का भारत की तरफ देखने का नजरिया बदल चुका है पूरे विश्व भारत के तरफ गर्व से देख रहा है अपेच्छा से देख रहा है समस्याओं का समाधान भारत की दर्ती पर दुनिया खोजने लगी है दोश्व विश्व का यह बर्लाव विश्व की सोच में यह परिवर्तन 75 साल के हमारी अनुभाव यात्रा का परिणाम है हम जिस प्रकार से संकल्पो लेकर ज़े चल पड़े हैं दुनिया इसे देख रही है और आखिर कर विश्व भी उमीदे लेकर के जी रहा है उमीदे पुरे करने का सामर्थ कहा पड़ा है वो उसे दिखने लगा है मैं इसे इत्री शक्ती के रुप में देखता हूँ तीन सामर्थ के रुप में देखता हूँ और ये त्री शक्ती है एस्पिरेशन की पुनर जागरण की और विश्व की उमीदों की और इसे पुरा करने के लिए हम जानते हैं दोस्तों आज दुनिया में कभी स्वाज जगने में मेरे देश वाज्यों की बहुत बड़ी भूमी का है एक चो तीस करोर देश वाज्यों ने कई दसकों गैनुभाव के बाद थीर सरकार का महत्मे क्या होता है राजनितिक स्थिर्टा का महत्मे क्या होता है पुडिकल स्टैबिलिटी दुनिया में किस प्रकार के ताकत दिखा सकती है नीतियों में कैसा सामर्द होता है उन नीतियों पर विश्चों का कैसे भरोता बनता है ये भारत ने दिखाया है और दुनिया भी इसे समझ रही है और हम जब राजनितिक स्थिरता हो नीतियों में गति सिलता हो मिल्ड़ों में तेजी हो सर्व व्यापकता हो सर्व समाजवेशकता हो तो विकास के लिए हर कोई भागिदार बनता है हमने सब का साथ सब का विकास का मंत रहे के हम चले थे लेकिन देखते ही देखते देशवाजियोंने सब का विस्वार और सब का प्रयाज से उसमें और रंग भर दिये हैं और इसलिए हमने देखा है हमारी सामुहिक शक्ति को हमारे सामुहिक सामर्त को हमने देखा है आज हादिक अमर्ट महुत्त जिस प्रकार से बनाया गया जिस प्रकार से हाज अहर जीले में 75 अमरित सरोवर बनाने का अभ्यान चल रहा है गाउं गाउं के लोग जुड रहे हैं कार सेवा कर रहे हैं अपने प्रहतों से अपने गाउं में जल सवरोच्छन के लिए बड़ा अभ्यान चला रहे हैं और इसलिए भाईयो बैनो चाहे स्वच्छता का अभ्यान हो चाहे गरीबों के कल्यान का काम हो देशाच पूरी शक्ति सा आगे बढ़ रहा है लेकिन भाईव बैनो हम लोग आजहादी के अमरित काल्ब है हमारी पच्चतर साल की यात्रा को उसका गवरोगानी करते रहेंगे अपनी ही पीट थप थपाते रहेंगे तो हमारे सपने कहीं दूर चले जाएंगे और इसलिए क्षट्र साल का काल्गन कितना ही शांदार रहा हो कितने ही संकटोंवाला रहा हो कितने ही चुनोतियों वाला रहा हो कितने ही सपने अधुरे दिखते हो उसके बावजुद भी आज जब हम हमरित काल में प्रवेश कर रहे हैं अगले पचीस वर्स हमारे देश के लिए अकिन्त महत्व पूरा है और इसलिए जब आज मेरे सामने लाल किरोश पर से 130 करोर देश वासियों के सामर्थ का स्मरण करता हूँ उनके सपनों को देखता हूँ उनके संकल्पों की अनुभूती करता हूँ तो सात्यों मुझे लगता है आने वाले पचीस साल के लिए हमें उज पांच पंच प्रान पर अपनी शक्ति को केंदित कर दी हो अपने संकल्पों को करिंदित करना होगा अपने सामर्थ को करिंदित करना होगा और हमें उन पंच प्राण को ले करके तोहजार सैतालिश जब आजहदी के सो साल होंगे आजहदी के दिवानों के सारे सपने पूरे करने का जिम्मा उठा करके चलना होगा दे जब मैं पंच प्राण की बात करता हूँ तो पहला प्राण अब देश बड़े संकल्प लेकर के ही चलेगा बहुत बड़े संकल्प लेकर के चलना होगा और वो बड़ा संकल्प है पिक्सित भारब अब उससे कुछ कम नहीं होना जाए बड़ा संकल्प दूसरा प्राण दूसरा प्राण है किसी भी कौने में हमारे मन के भीतर आदतों के भीतर तुलामी का एक भी आउश अगर अभी भी है तो उसको किसी भी हालत में पच्चने नहीं देना अब सत्प्रतिशत सत्प्रतिशत सैंकडो साल की गुलामी ने जहां में जकर कर रखा है हमारे मन और भाव को बांद करके रखा हुआ है हमारी सोच में विकृतियां पैदा करके रखी है हमें गुलामी की छोटी सी छोटी चीज भी कहीं नज़राती है हमारे भीतर नज़राती है हमारे आसपास नज़राती है हमें उससे मुक्ति पानी ही होगी कि हमारा दूसरी प्राण शक्ती है तीसरी प्राण शक्ती हमें हमारी विरासत पर गर्व होना चाहिए हमारी विरासत के प्रती क्योंकि यही विरासत है जिसने के भी भारत को स्वनिम काल दिया था और यहीं विरासत है जो समानया को लोकुल परिवर्टन करने की आदत रखती है यहीं विरासत है जो काल बहाँ ये छोड़ती रही है नित्य नूतन स्विकारती रही है और इसलिए इस विरासत के प्रती हमें गर्व होना चाहिए चौथा प्राण वो भी उतना ही महत्वपून है और वो है एकता और एक जुटता 130 करोर देश स्वाचियों में एकता न कोई अपना न कोई पनाया एक ताकी ताकत एक भारत स्वेश्ट भारत के सपनों के लिए हमारा चौथा प्राण और पांचवा प्राण प्राण है नागरी कों का कर्तव्या नागरी कों का कर्तव्या जिसमें प्रधान मंत्री भी बहार नहीं होता है मुख्यमंत्री भी बहार नहीं होता है वो भी नागरीक है नागरीकों का करतव्या कि हमारे आने वाली पतीज साल के सपनों को पुरा करने लिए एक बहुत बड़ी प्राण शक्ती है तेरे प्यारे देश्वासियो जब सपने बड़े होते है जब संकल्प बड़े होते है तो पुर्शार्थ भी बहुत बड़ा होता है शक्ती भी बहुत बड़ी मात्रा में जूद जाता है अब कोई कल्पना कर सकता है कि देश उस चालीस बैालीस के कालखन को याद कीजिए देश उठ खड़ा हुआ था किसे ने आतमे जाड़ू लिया था किसे ने तकली ली थी किसे ने रेट या लिया था किसे ने सत्यागर का मान चुना था किसे ने संगर्ष का मान चुना था किसे ने कांती की वीर्था का रास्ता चुना था लेकिन संकल्प बड़ा था आज़ादी और ताकत देखिए बड़ा संकल्प सा तो आज़ादी लेके रहे हम आज़ाद हो गए अगर संकल्प छोटा होता सिमीत होता तो शायद आज़ भी संकल्प करने के दिन चालू रहते लेकिन संकल्प बड़ा था तो हमने हासिल भी गिया मेरे पैरे देश वासियो अब आज जब अमुर्द काल की पहली प्रभात है तो हमें इस पतीश साल में पिक्सित भारत बना के रहना है अपनी आखों के सामरे हैं और जो 20-22 पतीश साल के नवजवान मेरे देश के मेरे सामरे है मेरे देश के नवजवानों जब देश आज आज़िके 100 साल मनाएगा तब आप 50-55 के हुए होगे मदलब आपके जीवन का इस्षवनिमकाल आपकी उमर के ये 25-30 साल भारत के सपनों को पूरा करने का काल है आप संकल्प लेकर के मेरे साथ चल पड़िये साथ यो तिरंगे जंडे के सपन लेकर के चल पड़िये हम सब पुरी ताकत से लगे आए पढ़ा संकल्प तेरा देश पिक्सित देश होगा डवलप कंट्री होगा विकास के हरे पेरामेटर हम मानव केंदरी व्यवस्ता को विक्सित करेंगे हमारे केंदर में मानव होगा हमारे केंदर में के मानव के आशा आकांग्शाय होगी हम जानते हैं हारत जब बड़े संकल्प करता है तो करके भी दिखाता है कि मैंने यहां स्वच्छता की बात कही थी पेहले भाशन में देश चल पड़ा जिससे जहां हो सका स्वच्छता की और आगे बढ़ा और गंदगी के प्रती नफ्रत एक स्वफाव बनता गया यही तो देश है जिसन कि वैक्षिनेशन दुनिया दुविदा में थी 200 करोड का लक्ष पार कर लिया समय सीमा में कर लिया पुराने सारे रेकोर्ड तोड़के कर लिया यह देश कर सकता है हमने ताई किया था कि देश को थाड़ी के तेल पर हम गुजारा करते हैं जाड़ी के तेल की और कैसे बढ़े दस प्रतीशत इथेनोल ब्लैंडिंग का सपना बड़ा लगता था पुराना इत्याद बताता था संभव नहीं है लेकिन समाई से पहले दस प्रतीशत इथेनोल ब्लैंडिंग करके देश पूरा कर दिया है भागियों बैनो धाइक करोर लोगों को इतने कम समय में बिजली कनेक्शन पहुचाना खोटा काम नहीं था तेश ने करके दिखाया लाखों परिवारों के घर में जल से नल नल से जल नल से जल पहुचाने का काम आज देश तेजगती से कर रहा है फुले में सौच से मुक्ती भारत के अंदर आज संभव हो पाया है मेरे पैरे देश वासियों अनुभव कहता है एक बार हम सब संकल्प लेकर के चल पड़े तो हमने धारित लक्षों को पार कर सकते हैं रिन्योबल एनर्जी का लक्ष्य हो तेश में नए मेडिकल कॉलेज बनाने का इरादा हो डॉक्तरों की तैरिक करवानी हो हर छेत्र में पहले से गती बहुत बड़ी है और इसलिए मैं कहता हूँ अब आने वाले 25 साल बड़े संकल्प लिए हो यही हमारा प्राण वही हमारा प्रन भी होना चाहिए दूसरी बात मैंने कही है उस प्राण सक्ति की मैंने चर्चा की है कि गुलामी की मानसिकता देश की सोचिए भाईयों कब तक दुनिया हमें सेटिपिकेट बारती रहेगी कब तक दुनिया के सेटिपिकेट पर हम आएंगे कि एक सो तीस करोड का देश अपने मानकों को पार करने के लिए पुर्शारत नहीं कर सकता है हमें किसी भी हालत में औरों के जैसा दिखने की, कोशिच करने की जरूत नहीं है हम जैसे है वैसे लेकिन सामर्त के साथ खड़े होंगे ये हमारा मिजाज होना जाए हमें गुलामी से मुक्ती चाहिए हमारे मन के भीतर दूर दूर साथ सवंदर के नीचे भी तुनामी का तत्व नहीं बच्च रहना चाहिए रादे और मैं आशा देखता हूँ जिस प्रकार से नहीं राष्टिय सिक्षानिती बनी है जिस मंथन के साथ बनी है कोटी कोटी लोगों के विचार प्रवा को संकलित करते हुए बनी है और भारत की धर्ती की जमीन से जुड़ी हुई सिक्षानिती बनी है रसकस हमारी धर्ती के मिले है हमने जो कउशले पर बन दिया है ये एक ऐसा सामर्त है जो हमें तुलामी से मुक्ती की ताकत देगा हमने देखा है कभी कभी को हमारी टैलेंट बाशा के बंदरों में बन जाती है मैं गुलामे की मान्थिकता का परलाव है हमे हमारे देश के हर भाशा पे गर्ब होना चाहिए तो हमें बाशा आती हो या ना आती हो लेकिन मेरे देश की भाशा है मेरे पुरबेजों ने दुन्या को दी हूई ये बैट सोगाद है हमें गर्भ होना चाहिए मेरे साथ वियों आज डिजिटल इंडिया का रूप हम देख रहे हैं स्टार्ट अप देख रहे हैं कौन लोग है यह वो टैलेंट है जो टियर टू, टियर थ्री सिटी में किजी गाउं गरीब के परिवार में बसी हुए लोग है यह हमारे नवदवान है जो आज नई नई खोच के साथ दुनिया के सामने आ रहे है गुलामी की मानसिका हमें उसे तिलांजी देनी पड़े अपने सामर्थे पर भरुसा कर रहा हूँ दूसरी एक बात जो मैंने कही तीसरी मेरी प्राण सक्ति की बात वो है हमारी विरासत पर हमें गर्व होना चाहिए जब हम जब हम अपनी धर्ती से जुडेंगे जब हम अपनी धर्ती से जुडेंगे तभी तो उचा उडेंगे और जब हम उचा उड़ेंगे तो हम विश्व को भी समाधान दे पाएंगे हमने देखा है जब हम अपनी चीजों पर गर्व करते हैं अज दुनिया होलिस्टिक हेल्थ केर की चर्टा कर रही है लेकिन जब होलिस्टिक हेल्थ केर की चर्टा करती है तो उसकी नेजर भारत के योग पर जाती है भारत के आईरुवेट पर जा रहती है भारत की होलिस्टिक लाइफ टाइल के पर जाती है यह हमारी विरासत है हम जो दुनिया को दे रहे दुनिया आज उससे प्रभावित हो रही है हम हमारी ताकत देखिए हम वो लोग है जो प्रकृति के साथ जीना जानते हैं प्रकृति को प्रेम कर रहा जाते हैं आज विश्व परियवरन की जो समस्यां से जूज रहा है हमारे पास वो विरासत है लोबल बॉर्मिंग की समस्यां के समाधान का रास्ता हम लोगों के पास है हमारे पुर्वजों ने दिया हुआ है जब हम लाइफ स्ट्राइल की बात करते हैं Environment Friendly Life स्ट्राइल की बात करते हैं तो दुनिया का धान आकछित करते हैं हमारे पाजे सामर्त है हमारा बड़ा धान मोटा धान मिलेट हमारे यहां तो घर-घर की चीज रही है कि हमारी विरासत है हमारे छोटे किसानों के परिशनम से छोटी-छोटी जमीन के टुकड़ों में खलने फुलने वाली हमारे धान अज़ दुनिया अंतराश्चिस तरफर मिलेटियर मनाने के लिए आगे बढ़ रही है मतलब हमारी विरासत को आज दुनिया हम उस पर गर्व करना से के हमारे पास दुनिया को भाद कुद देना है हमारे फैमिली वैल्यूश विश्व के सामाजिक तनाव की जब चर्चा हो रही है प्यक्तिक तनाव की चर्चा होती है तो लोगों को योग दिता है सामों ही तनाव की बात होती है तब भारत की पारिवारे की ववस्ता दिन सहीं तो परिवार के पूंजी सज्यों से हमारी माता और वेहनों के त्याग बलिदान के कारण परिवार नाम की जो विवस्था विक्सित हुई यह हमारी विरासत है इस विरासत पर हम गर्व कैसे करें हम तो वो लोग है जो जीव में विशीव देखते हैं हम वो लोग है जो नर में नाराइन देखते हैं हम वो लोग है जो पौधे में परमात्मा देखते हैं हम वो लोग है जो नदी को मा मानते है हम वो लोग है जो कंकर में हर कंकर में शंकर देखते है यह हमारा सामर्त है हर नदी में मा का रूप देखते है परियावरन की इतनी व्यापकता विशालता कि हमारा गवरो हम विश्व के सामरे जब खुद गर्व करेंगे तो दुनिया करेंगे हायो बैना हम वो लोग है जिसने दुनिया को बथुदेव कुटुमकम का मंत्र दिया हम वो लोग है जो दुनिया को कहते हैं एकम सत्विप्रहा बदोवदनती आज जो खोली अर्देन दाव का जो संकर चल रहा है तुछ से बड़ा मैं हूँ ये जो तनाव का कारण बना हुआ है दुनिया को एकमसत विप्रादा बहुदा बदंतिय का ज्यान देने वाले दिवासत हमारे पास हैं जो कहते हैं सत्य एक है जानकार लोग उसको अलग-अलग तरीके से कहते हैं ये गवरव हमारा है हम लोग हैं जो कहते हैं यत्पिंडे तद्रमांडे कितनी बड़ी सोच है जो ब्रमांड में है वो हर जीव मात्र में है यत्पिंडे तद्रमांडे ये कहने वाले हम लोग है हम वो लोग हैं, जितने दुनिया का कल्यार देखा है, हम जन कल्यार से जग कल्यार के राही रहे हैं, जन कल्यार से जग कल्यार की रहा पर चलने वाले हम लोग, जब दुनिया की कामना करते हैं, तब कहते हैं, सरवे अपने सुकेने संतु, सरवे संतु निरावाया, सबके सुक की बात, सबके आरोगे की बात करना ये हमारी विरासत है और इसलिए हम बड़ी शान के शार हमारी इस विरासत का गर्व करना सीखे ये प्रान शक्ति है हमारी तो हमें 25 साल के सपना पुरा करने लिए जरूरी है उसी प्रकार से मेरे प्यारे देश वास्चियो एक और महत्वपुन विजह है एक ता एक जूटता इतने बड़े देश को उसकी विवीतिता को हमें सेलिब्रेट करना है इतने पंथव परंपराए कि हमारे आन बान शान है कोई नीचा नहीं कोई उंचा नहीं है सब बराबर है कोई मेरा नहीं कोई पराए नहीं सब अपने है यह भाव एक ता के लिए बहुत जरूरी है गर्मे भी एक ता की निवत अभी रठी जाती है जब बेटे बेटी एक समान हो अगर बेटे बेटी एक समान नहीं होगे तो एक्ता के मंत्र नहीं गुच सकते Gender Equality हमारी एक्ता गली पहली सब जब हमारे एक्ता की बात करते हैं अगर हमारे एक ही परामिटर हो एक ही मांदन हो जिस मांदन को हम कहें India First मैं जो कुछ भी कर रहा हूँ जो भी सोच रहा हूँ जो बोल रहा हूँ India First के अनुकुल है एक्ता का रास्ता खुल जाएगा दोस्त हमें इतना से बांदने का वो मंत्र है हमें इसको पकड़ना है मुझे पुरा विश्वास है कि हम समाज के अंदर उंचने के भेजभावों से मेरे तेरे के भेजभावों से हम स्रब की पूजारी बने फ्रमिये वुजयते कहते हैं फ्रमिक का सम्मान कि हमारा स्वभाव बनाची लेकिन भाईयो भेनो मैं लाल के लिए से मेरी एक प्विड़ा और कहना चाहता ये दर्द में कहे भिना नहीं रहा है मैं जानता हूँ कि शायद लाल के लिए का विशय नहीं हो सकता लेकि मेरे भीतर का दर्द में कहां कहूंगा तेरे स्वाच्यों के सामने नहीं कहूंगा तो कहां कहूंगा और वो है किसी ने किसी कारण से हमारे अंदर एक ऐसी विक्रुती आई है हमारी बोलचाल में हमारी बहवार में हमारे कुछ शब्दों में हम नारी का अप्मान करते हैं क्या हम स्वभाव से समस्कार से रोज मरा की जिन्दगी में नारी को अप्मानित करने वाली हर बात से मुक्ति का संकल्प ले सकते हैं नारी का गव्रो राज के सपने पूरे करने में बहुत बड़ी पूंजी बनने वारा है यह सामर्थ में देख रहा हूँ और इसलिए मैं इस बात का आग रही हूँ मेरे प्यारे देशवास ही रहा हूँ मैं पांच भी प्राण शक्ति की बात करता हूँ और वो पांच भी प्राण सकती है नागरिक का करतव्या है दुनिया में जिन जिन देशों ने प्रगति की है जिन जिन देशों ने कुछ एचिव किया है व्यक्ति के जीवन भे भी जिसने एचिव किया है कुछ बाते उभर करके सामने आती है एक अनुशासित जीवन दूसरा सर्तव्या के प्रती समर्पा व्यक्ति की जीवन की सबलता हो सबाज की हो परिवार की हो राश्ट की हो यह मुलभुत मार्ग है यह मुलभुत प्राण शक्ती है और इसलिए हमें कर्तब पर बल देना ही होगा यह शांसन का काम है कि बिजली 24 गंटे पहुंचाने के लिए प्रयास करे लेकिन यह नागरिक का कर्तब है कि जितनी ज्यादा युनिट बिजली बचा सकते बचाएं हर खेट में पानी पहुंचाना सरकार की जिम्मेवारी है सरकार का प्रयास है लेकिन और ड्रॉप मौर क्रॉप पानी बचाते हुए आगे बढ़ना मेरे हर खेट से आवाज उठनी चाहिए केमिकल मुक्त खेती और यह निक फार में प्राकृतिक खेती यह हमारा कर्तब रहे आधियों के चाहे पुलीस हो या पीपल हो शांसक हो या प्रशांसक हो यह नागरिक कर्तबे से कोई अच्छुता नहीं हो सकता हर कोई अगर नागरिके के खर्तबियों को निभाएगा तो मुझे विश्वास है कि हम इच्छित लक्ष को प्राप्त करने में समय से पहले सिद्धि प्राप्त कर सकते हैं मेरे प्यारे देश्वास लिए आज मारश्य अर्विंदो की जन्ब जैन्ती भी है मैं उस महापुरुष के चरणों में नमन करता हूँ लेकिन हमें उस महापुरुष को याद करना होगा जिन्होंने कहा था स्वदेशी से स्वराज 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 ये उनका मंत्र है हम सब को सोचना होगा कि हम कब तक दुनिया के और लोगों पर निर्भर रहेंगे क्या हमारे देश के अनकी आवश्रकता हो हम आउट्सोर्स कर सकते हैं क्या जब देश ने टाए कर लिया कि हमारा पेट हम खुद भरेंगे देश ने करके दिखाया कर नहीं दिखाया एक बार संकल्प लेते हैं तो होता है दोस्ते और इसलिए आत्मनिर भर भारत ये हर नागरी का हर सरकार का समाज के हरिकाई का ये दाइट्व बन जाता है ये आत्मनिर भर भारत इस सरकारी एजन्दा सरकारी कारकम नहीं है ये समाज का जन अंदोलन है जिसे हमें आगे भड़ाना है मेरे साथियों आज जब ये बात हमने सुनी आज आज आज़ी के 75 साल के बाद जिस आवाज को सुनने के लिए हमारे कान तरस रहे थे 75 साल के बाद वो आवाज सुनाई दी है 75 साल के बाद लाल किले पर से तिरंगे को सलामी देने का काम पहली बार मेड इन इंडिया तोप ने किया है कौन हिंदुस्तानी होगा जिसको ये बात एक आवाज उसे नई प्रेणा ताकत नहीं दे और इसलिए मेरे पेरे भाई वेहनों मैं आज मेरे देश के सेना के जवानों का रदेश से अभिनंदर कबरा चाहता हूं मेरी आत्मने भर की बात को संग्यटित स्वरूत में साहस के सुरूत मेरे मेरी सेना के जवानों ने सेना नायकों ने जिस जिम्मेवारी के साथ कंदे पे उठाया है मैं उनको जितनी सेलिट करूं तनी कम है दो उनको आज में सलाम करता है क्योंकि सेना का जवान मौत को मुठी में लेकर के चलता है मौत और जिन्दिकी के बीच में कोई फासला ही नहीं होता है और तब बीच में वो डट करके खड़ा होता है और वो मेरा सेना का जवान ताय करे कि हम तीन सो ऐसी चीज़ों अब लिस्ट करते हैं जो हम विदेश से नहीं लाएंगे हमारे देश की ये संकल्प छोटा नहीं मुझे इस संकल्प में भारत के आत्मन निर्फर भारत के उज़िवल भविश्के वो बीज मैं देख रहा हूं तो इस सपने को वटब रुक्ष में परिविर्थित करने वाले हैं सेल्यूट मेरे सेनार के दिकारियों को सेल्यूट मैं आज मेरे छोटे छोटे बालकों को पांच साल साथ साल की आयू के बालक उनको भी सेल्यूट करना चाहिए उनको भी सलाम करना चाहिए जब देश के सामने छेतना जगी मैंने ने सेंकड़ों परिवारों से सुना है पांच पांच साथ साल के बच्चे घर में कह रहे हैं कि अब हम विदोसी खिलोने से नहीं खेलें पांच साल का बच्चा घर में विदेशी खिलोने से नहीं खेलेंगे ये जब संकल्प करता है ना तब आत्मंदिर पर भारत उसकी रगों में दोड़ता है आप देखिए PLI स्कीम एक लाग करोड रुपिया दुनिया के लोग हिंदुस्तान में अपना नसी भज़वाने आ रहे है टेक्नलोजी लेकर के आ रहे है रोजगार के नए अउसर बना रहे है खारत मैनुफेक्टरी हब बनता जा रहा है आत्म निर्भर भारत की उनियाद बना रहा है आज एलेक्टरनिक गूर्स मैनिफेक्टरी हो मोबाइल फोन का मैनिफेक्टरी हो आज देश बहुत तेजी से प्रगदी कर रहा है जब हमारा ब्रम्मोस दुनिया में जाता है कौन हिंदुस्तानी होगा इसका मन आस्मान को नच्छुता होगा आज हमारी मेट्रो कोचिश हमारी बंदे भारत ट्रेंग विश्व के लिए आकर्शन बन रहा है मेरे प्यारे देश वाग्शुतानी हमें आत्म निर्भर बनना है हमारे एनर्जी सेक्टर हम कब तक एनर्जी के सेक्टर में किसी और पर डिपेंडेंट रहेंगे और हमें सोलार का खेत्र हो पिन एनर्जी का खेत्र हो रिडियोबर के और भी जो रास्ते हो मिशन हाइड्रोजन हो पायो फ्यूवल की कोशिश हो इलेक्रिक वेगिकल पर जाने की बात हो हमें आत्मंदिर फर बन करके इनी व्यवस्ताओं को आगे बढ़ाना होगा मेरे प्यारी व्यवस्त देशवास जीओ आज प्राकृतिक खेती भी आत्मंदिर फर का एक मार्ग है फर्टिलाइजर से जितनी ज़्यादा मुक्ति आज देश में नैनो फर्टिलाइजर के कार खाने के नहीं आशा लेकर क्या आए है लेकिन प्राकृतिक खेती, केमिकल फ्री खेती, आत्मंदिल भर को ताकत दे सकती है आज देश में, रोजगार के खेत्र में, ग्रीन जॉब के नएने, खेत्र बहुत तेजी से खुल रहे हैं भारत ने नीतियों के द्वारा पेस को खोल दिया है ट्रॉन की बहुत दुनिया में सबसे प्रगतिशिल पॉलिस से लिए करके आये हैं हमने देश के नवज़मानों के लिए नए द्वार खोल दिये है तो तेरे भाईयों भेनों, मैं प्राविट सेक्टर को भी आवाहन करता हूँ आईए, हमें वीश्व में चा जाना है आत्मंदिर भर भारत का ये भी सपना है कि दुनिया को भी जो आवशक्ता हैं उसको पूरा करने में भारत पीछे नहीं जाएगा हमारे लगूद्योग होए, सुच्मूद्योग हो, कुटिरूद्योग हो जीरो डिफेक्ट, जीरो इफेक्ट हमें उसको करके हमें दुनिया में जाना होगा हमें स्वदेशी पर घर्व करना होगा मेरे प्यारे देशवासियों हम बार बार लाल बादूर सास्त्री जी को याद करते हैं जय जवान, जय किशान का उनका मंत्र आज भी देश के लिए प्रेना है पाद में अकल भी हरिवास्पाई जी ने जय विज्ञान कहकर के उसमें एक कड़ी जोड दी थी और देश ने उसको प्रात्विक्ता दी थी लेकिन अब अम्रित काल के लिए एक और अनिवार्यता है और वो है जय अनुसंधान जय जवान, जय किशान, जय विज्ञान, जय अनुसंधान इनोवेशन और मुझे मेरे देश की युअप पीडी में फरोसा है इनोवेशन की ताकत देखिए आज हमारा UPI भीम, हमारा डिजीटल पेमेंट, हिंटेक की दुनिया में हमारा स्थान आज विश्व में रियल टाइम, 40% अगर डिजीटल फाइनांचल का ट्रेंजेक्शन होता है मेरे देश में हो रहा है, हिंदुस्तान ने ये करके दिखा रहा है मेरे प्यारे देश वास्यों, हम हम 5G के दोर की और कदम रख रहे हैं बहुत दूर इंतजार नहीं करना होगा हम कदम मिलाने वाले हैं हम अप्टिकल फाइबर गाउं गाउं में पहुँचा रहे हैं इजीटल इंडिया का सपना गाउं से गुजर रहेगा ये मुझे पुरी जानकारी है आज मुझे खुशी है हिंदुस्तान के 4 लाख कॉमन सर्विस सेंटर्स गाउं में विक्सिद हो रहे हैं गाउं के नवजवान, बेटे बेटियां कॉमन सर्विस सेंटर्स चला रही है देश गर्व कर सकता है कि गाउं के छेत्र में 4 लाख डिजिटल एंट्रप्रेनर का तयार होना और सारी सिवाएं लोग, गाउं के लोग उनके यहां लेने के लिए आदि बन जाए ये अपने आप में टेक्नोलोजी हब बेनने की भारत की जो ताकत है मेरे प्यारे देश वास्यों इस जो डिजिटल इंडिया का मूवमेंट है जो सेमिकंड़क्टर की और हम कदम माट रहे है 5G की और कदम माट रहे है अप्टिकल फाइबर का नेटवर बिशा रहे है ये सिरफ आदिनिक्ता की पहचान ऐसा नहीं है तीन बड़ी ताकते इसके अंदर समाई ही था टिक्षा में आमुल चुलक्रांती ये डिजिटल माध्धम से आने वाली स्वास्त सेवाओं में आमुल चुलक्रांती डिजिटल से आने वाली है किसी जीमन में भी बहुत बड़ा बड़लाव डिजिटल से आने वाला है एक नया विश्व तयार हो रहा है भारत उसे आगे बढ़ाने के लिए और मैं साब देख रहा हूं दोस्ते ये डेकेड मानो जात के लिए टेकेड का समय है टेकनलोजी के डेकेड है भारत के लिए तो ये टेकेड जिसका मन टेकनलोजी से जुड़ा हुआ है आईटी की दुनिया में भारत ने अपना एक लोहां बनवा लिया है तो ये टेकेड का सामर्थ भारत के प्यास है हमारा अटल इनोविशन मिशन हमारे इंक्युमेसिन सेंटर हमारे स्टार्ट अप एक नया नया पुरा क्षेत्र का विकास कर रहे है क्यों आप पीडी के लिए नए अवसर लेकर क्या रहे है स्पेश मिशन की बात हो हमारा डीम ओसन मिशन की बात हो समंदकी गहराए में जाना हो जहामें आसमान को छुना हो इन नये ख्षेत्र हैं जिसको लेकर के हम आगे बढ़ रहा है मेरे प्यारे देश वासियो हम इस बात को न भुले और भारत ने सदियों से देखा हुआ है जैसे देश में कुछ नमुना रुप कामों की जरुत होती है कुछ बड़ी बड़ी उंचाईयों की जरुत होती है लेकिन साथ साथ धरातल पर मजबूती बहुत आवश्यक हो भारत की आर्थिक विकाज की संभावनाएं धरातल की मजबूती से जुड़ी हुए और इसलिए हमारे छोटे किसां उनका सामर्त है हमारे छोटे उद्यमी उनका सामर्त है हमारे लगूद्योग, कुटिर उद्योग, सुक्षम उद्योग, रेड़ी पट्री वाले लोग घरों में काम करने वाले लोग, आटो रिख्षा चलाने वाले लोग बस सेवाइच लेने वाले लोग ये समाज का जो सब्चे बड़ा तब्का है इसका सामर्तवान होना हारत के सामर्त की गरंटी है और इसलिए हमारे आर्थिक विकास की ये जो मूलुभूत जमीनी ताकत है उस ताकत को सरवाधिक पल देने की दिशा में हमारा प्रयास चल रहा मेरे प्यारे देश्वासियों हमारे पास 75 साल का अनुभव है हमने 75 साल में कई सारी सिद्धियां भी प्राप्त की हैं हमने 75 साल के अनुभव में नए सपने भी संजोये हैं नए संकल्प भी लिए लेकिन अमरित काल के लिए हमारे मानव संसाधन का आप्टिमम आउटकम कैसे हो हमारी प्राकृतिक संप्रदा का आप्टिमम आउटकम कैसे हो इस लक्ष को लेकर के हमें चलना है और तब मैं पिछले कुछ सालों से अनुभव से कैसा चाहता हूँ आपने देखा होगा आज अदालत के अंदर देखिए हमारी वकील के छेतर में काम करने वाले हमारी नारी शक्ति इस ताकत के साथ नजर आ रही है आप ग्रामिन छेतर में जनप्रतिनी दिल के रुप में देखिए हमारी नारी शक्ति इस मिजाच से समर्पित भाव से अपनी गाओं की समस्याओं को सुलध्याने में लगी हुई है आज ग्यान का ख्षेतर देख लीजिए पिग्यान का ख्षेतर देख लीजिए हमारे देश की नारी शक्ति सिरमोर रजर आ रही है आज हम पुलीस में देखे हमारी नारी शक्ति लोगों की सुरक्षा की जिम्मेवारी उठा रही है हम जीवन के हर छेत्र में देखे खेल कुल के मैदान देखे या युद्ध की भूमी देखे भारत की नारी शक्ति एक नए सामरत नए बिस्वात के साथ आगे आ रही है मैं इसको भारत की 75 साल की जो यात्रा में जो योगदान है उसमें अब कई गुना योगदान आने वाले पती साल में मैं मेरी नारी शक्ति का देख रहा हूँ मेरी माताओं बेहनों का मेरी बेटियों का देख रहा हूँ और इसलिए ये सारे हिसाब किताब से उपर है सारे आपके परामिटर से अतिरिक्त है हम इस पर जितना ध्यान देंगे हम जितने जहना आउसर हमारी बेटियों को देंगे जितने सुविधाये हमारी बेटियों के लिए कैंद्रिस करेंगे आप देखना वो हमें बहुत कुछ लोटा करके देख वो देश को इस उचाएपर ले जाएगे इस अमरित काल में जो सपने पूरे करने में तो महनत लगने वाली है अगर हमारी नारी शक्ती की महनत जुड़ जाएगी क्यापक रुप से जुड़ जाएगी तो हमारी महनत कम होगी हमारा समय सिमा भी कम हो जाएगी हमारे सपने और तेजस्वी होंगे और अउजस्वी होंगे और दैदी प्रमान होंगे और इसलिए आईए साथियों हम दिम्मेवारियों को लेकर आगे बढ़े मैं आज भारत के समिधान के निर्माताओं का भी धन्यवाद करना चाहता तो उन्होंने जो हमें फैटल स्ट्रक्चर दिया है उसके स्पिरीट को बनाते हुए उसकी भावनाओ का आदर करते हुए हम कंदे से कंदा मिला करके इस अमरित काल में चलेंगे तो सपने साकार होकर के रहेंगे कार कम भीन्द हो सकते हैं कार शैली भीन्द हो सकती हैं लेकिन कंग कल भीन्द नहीं हो सकते राष्टर के लिए सपने भिन नहीं हो सकते हैं आईए हम एक ऐसे यूग की अंदर आगे बढ़े मुझे आद है जब मैं गुजरात का मुख्य मंत्री था केंदरे में हमारे विचार की सरकार नहीं थी लेकिन मेरे गुजरात में हर जगा पर मैं एक ही मंत्रा लेके चलता था कि भारत के विकास के लिए गुजरात का विकास भारत का विकास हम कहीं पर भी हो हम सब के मनमस्तिस्क में रहना चाहिए हमारे देश के कई राज्ये हैं जिन्हों ने देश को आगे बढाने में बहुत भूमिक आदा की है नेतरुत्व किया है कई शेत्रों में उदाहरून काम दिकिये है कि हमारे फैडरलिजम को ताकत देते है लेकिन आज समय की मांग है कि हमें कोपरिटिव फैडरलिजम के साथ-साथ कोपरिटिव कमपरिटिटिव फैडरलिजम की जरूत है हमें विकास किस परदा की जरूत है और राज्य को लगना चाहिए वो राज्य आगे निकल गया मैं इतनी महनत करूँ आगे आगे निकल जाऊंगा उसने यह दस अच्छे काम किये है मैं पंदरा अच्छे काम करके दिखाऊंगा उतने तीन साल में पुरा किया है मैं दो साल में करके दूखाऊंगा हमारे राज्यों के बीश में हमारी सर्विस सरकार की सभी काईयों के बीश में वो परदह का बातावरन चाहिए जो हमें विकास की नई उचाईयों पर ले जाने के लिए प्याद करें मेरे प्यारे देशवासियो इस पचीज पर्ष का अमरित काल के लिए जब हम चर्चा करते हैं तब मैं जानता हूँ शुरोतिया अनेक है मरियादाएं अनेक है मुसिबते भी है बहुत कुछ है हम इसको कम नहीं आते हैं रास्ते खोचते हैं लगातार कोशिश कर रहे हैं लेकिन दो विश्यों को तो मैं यहाँ चर्चा करना चाहता हूँ चर्चा अनेक विश्यों पर हो सकती है लेकि मैं भी समय की सीमा के कार रहा है जो विश्वों पर चर्था करता है और मैं मानता हूँ हमारे इन सारी चुनवतियों को कारण विकृतियों के कारण बिमारियों के कारण इस पटीस साल का अमर्द काल उस पर शायद अगर हम समय रहते नहीं चेते समय रहते समाधान नहीं किये तो वो ये विक्रार रूप ले सकते है और इसलिए मैं सब की चर्चा न करते हूं तो पर जुरूर चर्चा करना चाहते हैं एक है प्रष्टाचार दूसरा है भाई भतिजावार परिवारवार भारत जैसे लोग तंत्र में हैं जहां लोग गरीबी से जूज रहे हैं जब यह तरफ से देखते हैं एक तरफ वो लोग है जिनके पास रहने के लिए जगा नहीं है दूसरी पार वो तरफ लोग है जिनको अपना चोरी किया हुआ माल रखने के लिए जगा नहीं है ये स्थिती अच्छी नहीं है और इसलिए हमें प्रस्टाचार के खिलाब पूरी ताकत से लड़ा है पिछले आठ वर्चों में टारिक बेनिफिट ट्रांसफर के द्वारा आधार मोबाइल इंसारिस आधूनिक व्यवस्ताव का उप्योग करते हुए दो लाग करोड रुपिय जो गलत हाथों में जाते थे उसको बचा करके देश की भलाई के लिए काम लगा रहा है मैं हम सपल हुए जो लोग पिछरी सरकारों में बैंकों को लूट लूट करके भाग गए उनकी संपतिया जपत करके वापिस लाने की कोशिश कर रहे हैं कईयों को जलों में जीने के लिए मजबूर करके रखा हुआ है हमारी कोशिश है जिनोंने देश को लूटा है उनको लूटाना पड़े वो स्तिती हम पादा करेगी हाई यू बहनो अब प्रस्टाचार के खिलाब मैं साब देख रहा हूँ कि हमें एक निर्णाय कालखन में कदम रख रहे हैं बड़े बड़े चमरबंदी भी बच नहीं पाएंगे इस मिजाद के साथ प्रस्टाचार के खिलाब एक निर्णाय कालखन में अब हिंदुस्तान कदम रख रहा है और मैं लाल के लिए की प्राचीर से मड़ी जिम्मेबारी के साथ क्या रहा हूँ और इसलिए भाईयो भेनो प्रस्टाचार दीमक की तरह देश को खोखला कर रहा है मुझे इसके खिलाब लड़ाई लड़ने है लड़ाई को तेज करना है निर्णाय मोड पे लेकर के ही जाना है तब मेरे 130 करोर देशवाजी आप मुझे आशिरवाद दीजिए आप मेरा साथ दीजिए मैं आज आपसे साथ मांगने आया हूँ आपका सयोग मांगने आया ताकि मैं इस लड़ाई को लड़ पाऊँ इस लड़ाई को देश जित पाएं और सामान नागरी की जिंदगी प्रस्टा चार ने तबाह करके रखी हुई है मैं मेरे इस सामान नागरी की जिंदगी को फिर से शान बान शान के लिए जीने के लिए रास्ता बनारा चाहता और इसलिए मेरे प्यारे देश वासियों यह चिंता कभी शेय है कि आज देश में प्रष्टाचार के प्रति नफ्रत तो दिखती हैं प्यक्त भी होती हैं लेकिन कभी-कभी प्रष्टाचारियों के प्रति उधारता बरती जाती हैं किसी भी देश में यह ठोभा नहीं देगा कई लोग तो इतनी बेशर्मी तक चले जाते हैं कि कौट में सजा हो चुकी हो प्रस्टाचारी सिद्ध हो चुका हो जेल जाना तय हो चुका हो जेल गुजार रहे हो उसके बावजुद भी उनका महिमा मंदन करने में लगे रहते हैं उनकी शान सौकत में लगे रहते हैं उनकी प्रतिष्टाबनाने में लगे रहते हैं अगर जब तक समाज में गंदनिकी के प्रती नफरत नहीं होती है फच्छता की चेतना जगती नहीं है जब तक ब्रस्टाचार और प्रस्टाचारी के प्रती नफ्रत का भाव पैदा नहीं होता है सामाजी ग्रुप से उसको नीशा देखने के लिए मजबूर नहीं करते तब तक एक मानस्री का खत्म होने वाली नहीं और इसलिए प्रस्टाचार के प्रतिवी और प्रस्टाचारियों के प्रतिवी हमें बहुत जागरूख होने की जरूब दूसरी एक चर्चा मैं कर रहा चाहता हूँ भाई बतीजाबाद और जब मैं भाई बतीजाबाद परिवारबाद की बात करता हूँ तो लोगों को लगता है मैं जिर्व राजनितिक शेतर की बात करता हूँ जी नहीं अमारी अनेक सौउस्थाओं को अपने में लपेटे हुए है और उसके कारण मेरे देश की टैलेंट को नुक्षान होता है मेरे देश के सामर्थ को नुक्षान होता है जिनके पांच आउसर की संभावना है वो परिवारबाद भाई भतिजे के बाद बाहर रह जाता है प्रसाचार का भी कारण ये भी एक बन जाता है ताकि उसका कोई भाई भतिजे के आसरा नहीं है तो लगता है चलो भई कहीं से खरीट करके कर जगा बना लू इस परिवारबाद से भाई भतिजाबाद से हमें हर संस्थाओं में एक नफरत पैदा करनी पड़ी होगी जागरुता पैदा करनी होगी तब हम हमारी संस्थाओं को बचा पाएगे संस्थाओं के उजबल भविष के लिए बहुत आवश्चक है उसी प्रकार से राजनीति में भी परिवारबाद ने देश के सामर्तों को सबसे सारा अध्याय किया है परिवारबादी राजनीति परिवार की भलाई के लिए होती है उसको देश की भराई से कोई लेना देना नहीं होता है और इसलिए लाल किले की प्राची से तिरंगे जंडे के आन बान शान के नीचे भारत के समिधान का स्मारन करते हुए मैं देश वाच्यों को खुले मन से कहना चाहता हूँ आएए हिंदुस्तान के राजनीती के सुद्धी करण के लिए भी हिंदुस्तान की सभी संस्ताओं के सुद्धी करण के लिए भी हमें देश को इस परिवारबादी मानसिक्ता से मुक्ति दिला करके योग्यता के आधर पर देश को आगे लिए जाने के और बढ़ना होगा यह निवारियता है वरना हर किसी का मन कुन्ठित रहता है कि मैं उसके लिए योग्यता मुझे नहीं मिला क्योंकि मेरा कोई चाचा मामा पिता दादा दादी नाना नानी कोई वहाँ थे नहीं यह मनस्तिती किसी भी देश के लिए अच्छी नहीं मेरे देश के नौजवानों मैं आपके उजबस बनविश के लिए आपके सप्रों के लिए मैं बाई पती जावाद के खिलाब लड़ाई मैं आपका साथ चाहता हूँ परिवारबादी राध रिदी के खिलाब लड़ाई मैं मैं आपका साथ चाहता हूँ ये संब्यतानिक जिम्मेवारी मानता हूँ मैं ये लोग कंत्र की जिम्मेवारी मानता हूँ मैं ये लाल के लिए के प्राचीर से कही गई बात की टाकत मैं मांता हूँ और इसलिए मैं आज आपकर उशर चाहता हूँ हम ने देखा पिछढ़ी दिनों खêtre खेलों में ऐसा तो नहीं है कि देश के पाउख बाइले प्रती भाइन नहीं रही हूँ ऐसा तो नहीं है कि खेल कुछ की दुनिया में हिंदुतान के नवजवाँ हमारी बेटे-बेटिया कुछ करनी दे लेकिन सिलेक्षन भाई भती जिवाद की चेनल से गुजरते थे और उसके कारण वो खेल के मैदान तक उद देश तक तो पहुंच जाते थे की टार्चे उन्हें लेना देना नहीं था एकिन जब ट्रांस्परनसी आई योग्यता के अधर पर खेलाडियों कर चैन होने लगा पूर परदर्शिता से खेल के मैदान में सामर्था का संमान होने लगा आज आज देखिए दुनिया में खेल के मादान में भारत का तिरंगा फैरता है भारत का राश्टर गान गया जाता है गर्व होता है और परिवारबाज से मुक्ति होती है बहाई बतिजाबाज यह ठीक है चुनोतिया बहुत है अगर इस देश के सामने करोड़ों संकट है तो करोड़ों समाधान भी है और मेरा 130 करेट देश्वासियों पर भरोजा है 130 करोड़ों देश्वासि निर्धारिज लक्ष के साथ संकल के प्रती समर्पन के साथ जब 130 करोड़ों देश्वासि एक कदम आगे रखते हैं तो हिंदुस्तान 130 करोड़ों कदम आगे बढ़ जाता है इस सामर्पन को लेकर के हमने आगे बढ़ना है इस अमरित काल में जबी अमरित काल की पहली बेला है पहली प्रभात है हमेरे आने वाले 35 साल को एक पल भी भूलना नहीं है एक एक दिन समय का प्रतेक्षन जीवन का प्रतेक्षन मात्व भूमी के लिए जीना और तभी आज हदी के दिवानों को हमारी सच्ची सर धांज दियोगी तभी 35 साल तक देश को यहां तक पहुंचाने में जिन जिन लोगन योगदान किया उनका पुन्य स्वनान हमें काम आएगा मैं देश बाच्यों से आगरह करते हुए नई संभावनाओं को संजोते हुए नई संकल्पों को पार करते हुए आगे बढ़ने का विश्वास ले करके आज अमरित काल का अरंब करते हैं आज आजी का अमरित महोत्सव अब अमरित काल की दिशा में पलट चुका है आगे बढ़ चुका है तब इस अमरित काल में सबका प्रयास अनिवार्य है सबका प्रयास ही प्रणाम लाने वाला है टीम इंडिया की भावना ही देश को आगे बढ़ने वाली है 130 करोर देश सवाच्चों की एट टीम हिंडिया एक टीम के रुप में आगे बढ़ करके सारे सपनों को साकार करेंगी इसी पुरे विश्वाच के साथ मेरे साथ बोलिए जय हिन जय हिन भारत माता की बारत माता की बंदे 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 प्राविल रुपन बंगर बिंद इमाचन यमुनादंगा उंचन जलनितरंगा कि उत्काइब तो फ्रेंग कर हmor abortion स्काइब आठते हुआब ंत्र आड्रावा कर दूसरे स्पूपन ऑज्वादंगा यम्ट GOOD रावचन जायाएब पार्त बाद्यावत फार्त वाट्ट जाया है खिए प्राइब को हां प्लपिए प्लेट करूं व रेज्टा देन प्लेंसित कि अग्राइब थे प्राइब काजमडुकि ए गॉर्शम compelling झाल